ताला मारेंगे, जैसे 2018 में तालाबंदी किए थे उस तरह से तालाबंदी करेंगे।
अभी हम लोग कमीशन मिलता है, कमीशन नहीं चाहिए लेकिन महीना चाहिए, क्योंकि हम लोग अठारह हजार से इक्कीस हजार तक महीना चाहिए।
आशा आशा फर्स्ट लेटर को हम लोग के मांग है अठारह से इक्कीस हजार हम लोग के वेतन चाहिए।
मांगे पूरी करो। खाली आश्वासन देती है सरकार, आ रहा है इलेक्शन, हम लोग किसी को भी वोट नहीं देंगे।
तो आपका एक बार दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं जो कि 12 तारीख से सभी आशा वर्करों का और आशा फैसिलिटेटरों का हड़ताल स्टार्ट हो गया है, उनकी कुछ मांगों को लेकर के। सबसे बड़ी मांग तो पेमेंट को लेकर के है कि सरकार उन्हें पेमेंट नहीं दे रही है, मतलब सैलरी नहीं दे रही है। तो ये हड़ताल आप लोग का सफल हो उसके लिए आप लोग को अभी भी कुछ काम करना बाकी है, कुछ बातों को ध्यान में रखना बाकी है। तो उन बातों को ध्यान में रखिए और उन कामों को अभी कर लीजिए जिससे कि आप लोग का हड़ताल सफल हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, उन सभी बातों के बारे में जानिए, उन सभी कामों के बारे में जानिए और साथ ही में मैं हड़ताल से रिलेटेड कुछ बातें भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो सबसे पहला चीज़ कि आप सभी को एक होने की ज़रूरत है, मतलब आप लोगों में एकता की कमी है और इस हड़ताल में आप सबको मिलजुल कर के और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना है, तभी आप लोग का यह हड़ताल सफल होगा और सरकार तक आप लोग का मैसेज मतलब सूचना पहुंचेगा, तभी वो लोग इस पे विचार करेंगे, तभी आप लोग की मांगें पूरी होगी और आप लोग का हड़ताल सफल होगा। नहीं तो ये अधूरा रह जाएगा, बेकार हो जाएगा और आप लोग को नुकसान होगा। तो सबसे पहला चीज़ ये है कि आप लोग को अभी इसी वक्त सभी काम छोड़ देना है जो भी सरकार आप लोग से करवाती है, तभी उनको आप लोग की कमी महसूस होगी। सबसे पहला चीज़ कि आप लोग को प्रसव नहीं कराना है, मतलब डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल पेशेंट को लेके नहीं जाना है, ऑपरेशन नहीं कराना है। और तीसरा चीज़, टीकाकरण होने नहीं देना है। टीकाकरण के लिए अगर आपके क्षेत्र में एएनएम आती है तो आप लोग को ड्यूलिस नहीं देना है, ना ही बच्चे बुला के लाने हैं। और अगर सेविका आपसे ड्यूलिस, सर्वे रजिस्टर या फिर बच्चा वाला डायरी मांगता है तो आप लोग को नहीं देना है, छुपा के रख देना है और आप लोग को बताना है कि हम लोग हड़ताल पे हैं, हम लोग कुछ भी नहीं देंगे। अगर आप लोगों को हड़ताल सफल बनाना है तो यहाँ पे ये गलती नहीं करनी है कि आप लोग तो हड़ताल में हैं, आपने बोल दिया कि मैं हड़ताल पे हूँ, मैं काम नहीं करूँगी, बच्चों को बुला के नहीं लेके आऊँगे, तो सेविका यहाँ चालाक बनती है, आप लोग से सर्वे रजिस्टर या फिर ड्यूलिस लेकर के टीकाकरण करवा लेती है, तो टीकाकरण होने ही नहीं देना है। देखो कैसे एएनएम अपने से टीकाकरण करती है, उन्हें पता ही नहीं चलेगा कौन से बच्चे को टीका पड़ना है। तो आप लोग को सर्वे रजिस्टर, ड्यूलिस और बच्चा वाला डायरी नहीं देना है, सेविका को भी नहीं देना है, क्योंकि सेविका ले ली ड्यूलिस, तो सहायिका को बोल करके वो बच्चे बुला के लेके आ जाएगी और टीकाकरण सफल हो जाएगा। सरकार के पास मैसेज पहुंच जाएगा कि हाँ टीकाकरण तो हो रहा है। और यहीं पे अगर आप लोग सर्वे रजिस्टर या फिर ड्यूलिस या फिर बच्चा वाला डायरी, ये तीनों चीज़ नहीं देते हैं तो टीकाकरण होगा ही नहीं, जिससे सरकार को पता चलेगा और आप लोग की सूचना जल्दी उन लोग को मिल जाएगा कि आप लोग हड़ताल पे हैं, तो तभी आप लोग की मांगें पूरी होगी और सरकार इस पे विचार करेगी। और चौथा चीज़, आप लोग को मीटिंग अटेंड नहीं करना है, जो भी आशा दिवस होता है उस पर नहीं जाना है। पांचवा चीज़ कि आप लोग को कोई भी सर्वे नहीं करना है, अभी किसी भी चीज़ का रिपोर्ट नहीं देना है, चाहे जो भी मांगे किसी को भी नहीं देना है। और आप लोग को हड़ताल सिर्फ घर में बैठे नहीं करना है, आप लोगों को हॉस्पिटल के बाहर नारेबाजी करनी है, रोड जाम करना है और हो सके तो हॉस्पिटल में ताला भी मार दीजिए। और ताला मार सकते हैं, सबको एकजुट होने की ज़रूरत है, एकता की ज़रूरत है, तभी ये हड़ताल सफल होगा और सरकार आप लोग को विचार करेगा और आप लोग की मांगें पूरी करेगी। तो यहाँ पे क्या होता है कि कुछ आशा वर्कर हड़ताल में है, लेकिन कुछ ज़्यादा चालाक आशा वर्कर है जो कि पैसे कमाने के चक्कर में, लालच के चक्कर में हड़ताल को छोड़ देती है। बोलते हैं अरे यार ये हड़ताल उड़ताल करके क्या फ़ायदा है, नुकसान होगा, इससे अच्छा है कि मैं पेशेंट लेकर के डिलीवरी कर लेती हूँ, कुछ तो पैसे आ जाएंगे। तो ये लालची आशा वर्करों के वजह से आप लोग का भी बैंड बजने वाला है, आप लोग का हड़ताल सफल नहीं होगा। क्योंकि हड़ताल का मतलब है कि किसी भी आशा वर्करों को काम नहीं करना है। कुछ आशा वर्कर चालाक होती है और पैसे के लालच में काम कर लेती है, जिससे कि हड़ताल टूट जाता है, बेकार हो जाता है। सरकार को तो लगता है कि भाई आप लोग तो काम कर रहे हैं, तो हड़ताल का मेन मकसद है कि सरकार का एक भी काम नहीं करना है। और यहाँ पे कुछ चालाक भी आशा वर्कर होती है जो कि हड़ताल को नहीं मानती है, काम करने लग जाती है। और कुछ आशा वर्करों की मजबूरी भी होती है, क्योंकि जो अभी मजदूरी के रूप में पैसे मिल रही है तो बहुत सारी आशा वर्कर बहुत गरीब है जिनका पेट इन्हीं पैसों से चलता है, और वो हड़ताल करेगी तो उनका घर चलेगा नहीं, जो पैसे कमाने का ज़रिया था वो भी चला जाएगा। तो यहाँ पे मैं उनसे हाथ जोड़ के विनती करूँगा कि दो महीना कैसे ना कैसे गुजारा कर लीजिए, क्योंकि दो महीना अगर आप मैनेज कर लेंगे, कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर लेंगे, तो दो महीने बाद अगर आप लोग की सैलरी स्टार्ट हो जाएगी तो आप लोग का भविष्य चमक जाएगा, आपका पेट भी पलेगा और आप लोग कुछ पैसे भी बचा सकेंगे। क्योंकि जो अभी पैसे मिल रही है उससे आप लोग का घर तो चल जाता है, लेकिन आप लोग इससे प्रोग्रेस नहीं करेंगे। तो दो महीना कैसे ना कैसे गुजार कर लीजिए, मतलब जो भी हो कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर लीजिए। और जो लालची आशा वर्कर है उनसे मैं यही कहूँगा कि कुछ पैसों के चक्कर में हड़ताल को बर्बाद मत कीजिए, क्योंकि आप लोग दो तीन हज़ार कमाने के चक्कर में आने वाला जो दस हज़ार रुपये सैलरी है या इक्कीस हज़ार या चौबीस हज़ार जो भी सैलरी आप लोग का फिक्स होगा वो भी आप लोग गवा दोगे, आप लोग के हाथ से चला जाएगा। तो दो महीना अपने लालच को, अपने चालाकी को बैन करके, मतलब बंद करके दरवाजे के अंदर रख दीजिए, एक डब्बे में भर के रख दीजिए और हड़ताल ईमानदारी पूर्वक और मिलजुल करके कीजिए, तभी आप लोगों का हड़ताल सफल होगा। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो सभी को मिलजुल करके इस हड़ताल में पार्टिसिपेट करना है और सरकार का एक भी काम नहीं करना है। रोड जाम कर दो, ट्रेन रोकना है ट्रेन रोक दो। अगर आप लोग को डर लग रहा है कि पुलिस मारेगा तो यहाँ डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप लोग को बचाने के लिए कुछ ऐसे ऐसे नेता आएंगे जो कि इस बार हार चुके हैं या फिर आगे आने वाले इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं, तो वो लोग आप लोग को बचाने के लिए आएंगे। तो पुलिस अगर आप लोग को मारने भी आती है तो बचाने के लिए बहुत सारे लोग आ जाएंगे, तो उसकी चिंता मत कीजिए। आप लोग को जहाँ तक हो सके ज़्यादा से ज़्यादा सरकार तक मैसेज पहुंचाइए, क्योंकि अगर आप रोड जाम करेंगे, ट्रेन रोकेंगे या फिर हॉस्पिटल में ताला मार देंगे तो मीडिया वाले आएंगे और बड़े-बड़े सरकारी अधिकारी आएंगे जो कि आप लोग की मांगें सरकार तक पहुंचाएगी, तभी आप लोग का हड़ताल सफल होगा। I hope कि आपको हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं बस इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।